हेलो फ्रेंड्स कैसे हैं आप सभी उमीद है आप सभी बहुत अच्छे होंगे आज के वीडियो लेसन में हम पढ़ने वाले हैं टाइपस ओफ फोबिया सबसे पहले हम यह समझ लेते हैं कि फोबिया होता क्या है यानि किसी चीज से बहुत ज़्यादा डरना देखो हम इनसान है तो सभावी के किसी न किसी चीज से हम डरते हैं लेकिन अगर ये डर हमारे दिमारे दिमाग पर हमारी दिन चरिया पर हावी होने लग जाए तो ये फोबिया होता है अब हो सकता है कि आपके दिमाग में question आया हो कि phobia होने के causes क्या होते हैं बहुत सारी वज़े हो सकती है कोई unknown वज़े भी हो सकती है कोई हादसा हो सकता है या फिर genetic भी हो सकता है phobia treat भी किया जा सकता है counseling से, medication से और therapy से अब सीखते हैं types of phobia the first one is toxophobia यानि कि जब इनसान को poison से डर लगता है आ कोस्टो को phobia sound से डरना hydrophobia पानी से डर लगना hemophobia खून से डरना zoophobia जानवरों से डरना carcinophobia यानि कि जब इनसान को हर समय ये लगता है कि उसे cancer हो जाएगा chromophobia color से डरना mostly लोगों को लाल रंग से डर लगता है क्योंकि लाल रंग blood का होता है बीमो phobia यानि कि भीड में जाने से डरना लोगों के बीच जाने से डरना कोनियो phobia dust का डर यानि कि धूल मिटी का डर पाइरो phobia आग से डरना ओइको phobia यानि कि जब इनसान को घर से डर लगता है घर की किसी चीज से डर लगता है या घर के किसी कमरे से डर लगता है इसके पीछे वजह हो सकती है कोई हादसा जो उस घर में घटित हुआ हो उस कमरे में घटित हुआ हो या कोई चीज जिसकी वज़े से कोई हाथसा हुआ हो पैनोफोबिया, पैंटोफोबिया, पैनफोबिया, ओमनीफोबिया इन सभी का एक ही मतलब होता है Fear of Everything यानि की हर चीज से डरना गैमेफोबिया यानि की शादी से डरना ये जो फोबिया है mostly male में होता है इसके बीचे कोई भी reason हो सकता है, financially हो सकता है, social हो सकता है या फिर parents के बीच जगड़े हो सकते है निक्टोफोबिया, रात में बहुत ज़्यादा डर लगना पैथरफोबिया, नोसोफोबिया यानि की जब हर समय इनसान को ये लगता है कि मुझे कोई बिमारी हो जाएगी या मुझे कोई बिमारी है तो ये दी friends हमारे आज की वीडियो, I hope आपको पसंद आई हो अगर पसंद आई हो तो like and share करना मत भूलिये, फिर मिलती हूँ एक नई वीडियो के साथ, till then, bye bye